Hey guys, Professor Tech here and Q and A number twenty six में तुम लोगों का स्वागत है। तो गाइस, इस क्यू एंड ए सेशन में हम लोग बात करते हैं तुम लोगों के क्वेश्चंस के बारे में एंड मैं एक एक का आंसर देता हूं ताकि तुम लोगों को कोई भी डाउट ना रहे। It can be related to anything regarding P C building, hardwares and gaming. इसके अलावा कोई भी इश्यू अगर तुम लोगों को हो रहा है तो definitely you guys can ask me that as well. तो चलो आज का क्यू एंड ए शुरू करते हैं। एंड पहला क्वेश्चन है रूपो ज्योति मेकर की तरफ से, please tell me of the A M D R X fifty five hundred M and fifty five hundred R D N A G D D R six graphic card in Indian market. तो रूपो ज्योति, इन दोनों कार्ड्स का A M D ने मार्केट में अनाउंसमेंट कर दिया है, बट कोई भी product specially R X fifty five hundred M को लेके जो कि एक मोबाइल जी पी यू है या फिर फिफ्टी फाइव हंड्रेड जो कि एक डिस्क्रीट जी पी यू है, डेस्कटॉप जी पी यू है, तो इनको लेके एक भी प्रोडक्ट अभी तक सामने नहीं आया है। मेरे चैनल को फॉलो करते रहो, सब्सक्राइब करो, हिट the notification bell, मेरे हर सारा वीडियो देखते रहो। तो एज सुन एज कोई भी इस टाइप का न्यूज आता है, I am going to cover that on the channel. And बाकी लोगों के लिए भी गाइस थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग प्रमोशन कर रहे हैं। अगर तुम लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe and hit the notification bell ताकि मेरा कोई भी वीडियो आए तो सबसे पहले तुम लोगों को पता चल सके। एंड बेल दबाने के बाद ऑल नोटिफिकेशंस करना मत भूलना, सो that सारा नोटिफिकेशन आए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दीपक जोशी की तरफ से, bro I want to buy Ryzen three twenty two hundred G, tell me about its heating and performance as you own it. तो दीपक, मेरे पास twenty two hundred G as of now नहीं है। पहले मेरे पास कुछ टाइम के लिए मैंने रखा हुआ था, बट आफ्टर that वो जिसका था मैंने उसको वो वापस दे दिया है। तो इन एनी केस अगर तुम ट्वेंटी टू हंड्रेड जी को ओवरक्लॉक नहीं करते हो तो टेम्परेचर का कोई इशू नहीं आता है, ना परफॉर्मेंस का कोई इशू आता है। परफॉर्मेंस अगर तुम लोगों को देखना है तो जो मैंने पुराने वीडियोस कवर किए हैं ट्वेंटी टू हंड्रेड जी को लेके, उसको चेकआउट करो एंड उसको चेकआउट करोगे तो you will find that the performance as per seven twenty P पे gaming करने के लिए it's quite decent. Intel के एच डी ग्राफिक्स से बहुत ही बेहतर। हीटिंग का इतना इशू नहीं होता है अगर तुमने ठीक ठाक से माउंट किया है अपने कूलर को तो not a lot is going to you know affect your performance. And दूसरी चीज, अगर uh, तुमने ओवरक्लॉक किया है तो थोड़ा सा हीटिंग इशू आ सकता है, तो उन that case just थोड़ा सा देख के इसको यूज करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेट्रो गेमर की तरफ से, कौन सा ज्यादा सही है G T X ten sixty या G T X sixteen sixty Red Dead two जैसे गेम्स के लिए, because they are currently priced at the same rate. तो यार of course G T X sixteen sixty is a better card than G T X ten sixty, around fifteen से ट्वेंटी परसेंट फास्टर है G T X sixteen sixty G T X ten sixty से। फॉर एनी गेम्स, चाहे वो रेड डेड टू हो, चाहे वो पबजी हो, चाहे वो एपेक्स लेजेंड्स हो, G T X sixteen sixty is the Turing generation का कार्ड, उसके जो कोर्स है वो ट्यूरिक के हैं, so that is why it will give you a better performance. Next question है ट्वेल्व एम की तरफ से एंड uh, उन्होंने ये बोला है कि बेसिकली मैंने जो पुराना एक वीडियो बनाया था पबजी एमुलेटर को लैग uh, फिक्स करने के लिए, वो अभी काम नहीं कर रहा है। तो ट्वेल्व एम मैं तुमको ये बताना चाहता हूँ कि I am currently working on that video again because emulator upgrade हो गया है, अभी उसका नाम भी चेंज होकर गेम लूप हो गया है एंड जो वीडियो वो मैंने बनाया था वो करीब एक साल पुराना था। तो right now I am working on something like that. तो अगर अभी तक तुमने चैनल को फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लो, because बहुत ही जल्दी मैं ये एमुलेटर लैग फिक्स वाला वीडियो लेके आने वाला हूँ फॉर ऑल the decent जिनके पास भी ग्राफिक्स कार्ड नहीं है, पुराने लैपटॉप्स हैं जिसके अंदर I three H D five twenty जैसे कि तुम्हारा सीपीयू है उस टाइप का C P U रहता है। So do follow the channel for that. Next question है गुरु सिंह की तरफ से, bad sector hard disk P C में लगाते ही PC हैक हो जाता है, वो भी सॉफ्टवेयर नहीं चल रहा है एंड विंडोज नहीं है तो हार्ड डिस्क में नो कमांड चला सकता है, मतलब कमांड नहीं चल सकता है। साथ ही वो पूछ रहे हैं बायोस रीसेट कैसे करें, बायोस करप्ट हो चुका है ए थ्री ट्वेंटी मदरबोर्ड का। तो पहला क्वेश्चन यार, बैड सेक्टर अगर है तो PC हैक नहीं होगा। अगर तुम्हारा जो हार्ड डिस्क है वो पहले से उसके अंदर ऐसा कोई मॉलवेयर है जो पहले से ऑलरेडी हैक्ड हो, या फिर बेसिकली अगर उसके अंदर ऐसा कोई ट्रोजन भरा हुआ है कि जब भी तुम उसको कनेक्ट करते हो तो तुम्हारा सॉफ्टवेयर सारा करप्ट वो कर दे, तो ऐसा होता है। तो the best thing would be उसको फुल फॉर्मेट मारो एंड फुल फॉर्मेट मारने के बाद विंडोज इंस्टॉल करो, वो सबसे ईजी रहता है। आप अगर विंडोज सेवन का पुराना PC है तो उसको भी यूज कर सकते हो फॉर्मेट करने के लिए, जस्ट पार्टीशन डिलीट कर दो एंड दोबारा से विंडोज उस पर इंस्टॉल कर लो। साथ ही बायोस रीसेट करने के option motherboard to motherboard change होते रहते हैं। बेसिकली उसमें करना ये होता है कि अगर तुम्हारा बायोस जो है, अगर तुम्हारा मदरबोर्ड जो है वो बायोस का स्क्रीन दिखा रहा है एंड उसके बाद you have the option to press some keys, then तुम क्विक बायोस में जा सकते हो फॉर स्पेसिफिक मदरबोर्ड्स। जैसे कि तुम अगर मेरे को मदरबोर्ड का डिटेल्स बताते तो मैं शायद थोड़ा सा और हेल्प कर पाता, बट जनरली तुम अपने यू एस बी एक स्टिक में अपने नए बायोस को डाउनलोड करते हो, उसको तुम लगाते हो अपने PC में, बूट करते हो, क्विक बायोस में जाते हो, वहां पे बायोस अपग्रेड होता है एंड वाला your thing is done. तो बहुत इजी uh, होता है जनरली, बट कभी कभी करप्ट हो जाता है या तुम्हारा जो इशू आ रहा है, I think you should be definitely a member for the channel, ताकि तुम लोगों का तुम्हारा जो इशू है वो तुम अपना रिजॉल्व करा सको मेरे से। Because for members I definitely provide in depth, अगर कोई इशू चल रहा है तो उसको रिजॉल्व वगैरह करने में, तो I think that would have helped you a lot. However because it is a very specific problem तो मैं इतना ज्यादा रिजॉल्व नहीं कर पा रहा हूँ तुम्हारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैवरिक प्लेस की तरफ से, उनके तीन क्वेश्चन है। Can we stream on Ryzen three twelve hundred and R X five seventy on the lowest possible settings? तो yes you can, but the quality is not going to be so good, plus तुम्हारा गेम प्ले जो है वो भी मार खाएगा ही definitely, depending on the game you are playing. Second question है, can we play seven twenty P thirty F P S games on lowest possible settings on Athlon two hundred G? तो yes, seven twenty P thirty F P S तो नहीं, कुछ कुछ गेम्स नहीं चल पाते हैं, but maximum e sports title, Rocket League हो गया, सी एस गो हो गया, वो चल जाता है। एंड डिसेंट मतलब गेम प्ले मतलब खेलने लायक खिला देता है। It is not like the quality will be good और something like that, but you can play. Even PUBG emulator भी काफी हद तक चल जाता है अगर तुम उसमें इंटरेस्टेड हो तो। थर्ड क्वेश्चन है, can we play ten eighty P thirty F P S games on lowest possible settings on Ryzen five thirty four hundred G? तो yes, ten eighty P thirty F P S तुम Ryzen thirty four hundred G से एक्सपेक्ट कर सकते हो, Ryzen five thirty four hundred G से, कि वो सारे ही गेम्स करीब करीब तुमको इस एफ पी एस पे खिला देगा, चाहे लोएस्ट सेटिंग कर लो, but ten eighty P thirty F P S वो जनरली तुमको मोस्ट ऑफ the games में दे देगा। However the performance is going to suck on depending on कौन से गेम तुम खेल रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है मिस्टर टेक की तरफ से, how to solve overheating in my P C I three ninety one hundred and G T X ten fifty T I, the temperature is seventy seven degree Celsius. तो mister Tech, let me be very clear, seventy seven degree Celsius is a very decent temperature. अगर तुम्हारे PC पे ये जीपीयू टेम्परेचर तुमको मिल रहा है, I don't think it is your C P U temperature, because I three ninety one hundred इतना लोड लेता नहीं है कि वो अगर तुम्हारा डब्बा बिल्कुल बंद रहेगा तभी वो I think seventy seven seventy eight तक पहुंचेगा। Otherwise G T X ten fifty T I भी अगर सेवेंटी सेवन तक जा रहा है, वैसे जाना नहीं चाहिए because उसके अंदर इतना पावर है नहीं, वो इतना हीट जनरेट करता नहीं है। बट अगर एयर फ्लो का प्रॉब्लम है then there may be an issue. But seventy seven degree Celsius पे अगर तुम्हारा जीपीयू जो है वो फिक्स हो रहा है तो कोई इशू, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। ये टेम्परेचर तब तक सही रहता है जब तक तुम जो है तुम्हारा टर्बो क्लॉक्स को लूज ना करो। यानी अगर तुम्हारा C P U three point seven पे चल रहा है ऑन नॉर्मल लोड, तो अगर टेम्परेचर ज्यादा होगा तो ये टर्बो जो है इसका पीछे खींच के three point five three point four पे लेके आएगा। तो जब तक ये परफॉर्मेंस डिग्रेड नहीं होता तब तक कोई इशू नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है केशव कुमार की तरफ से, भैया मेरा आपसे ये सवाल है कि जब कीबोर्ड में लेटर को टाइप करता हूँ तो एक ही वर्ड पांच छह बार टाइप हो जाता है। तो यार तुमको कीबोर्ड साफ करने का जरूरत है, कहीं पे कुछ दब रहा है जिसकी वजह से जब भी तुम एक बटन दबाते हो तो वो स्टक हो जाता है। तो the easiest thing would be अगर तुम खोल के उसको चेकआउट कर सकते हो तो वो कर लो, बट डेफिनेटली उससे वारंटी भी लॉस होगा और हो सकता है तुम उसको वापस से रीअसेंबल भी ना कर पाओ। तो the best thing would be अगर वैक्यूम क्लीनर है कि तो उससे एक बार साफ करके देख लो। अगर वैक्यूम क्लीनर नहीं है तो एक जो जेल आता है उससे तुम अपने कीबोर्ड का यूज करके साफ कर सकते हो, कभी कभी it will work. Next question है प्रतीक दास की तरफ से, कैसे हो? मैं बिल्कुल बढ़िया हूँ। उनका क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है एंड गाइस ध्यान से सुनना। दो रैम twenty four hundred megahertz के but with different brands, one one is Corsair and the other is HyperX Fury. कोई प्रॉब्लम होगा क्या? First of all no, there will be no problems अगर सेम रैम स्पीड्स के दो रैम स्टिक आप यूज करते हो, साइज भी अगर सेम है तो वो डुअल चैनल पे भी वो काम करेगा। सेकंड वो पूछ रहे हैं थर्टी सेवन हंड्रेड एक्स को बी फोर फिफ्टी में लगाओ तो चलेगा, इतना पता है, पर ओवरक्लॉकिंग ओवरक्लॉकिंग में दिक्कत आएगा? I don't think so. तुम easily four four point one gigahertz तक पहुंच सकते हो। फोर पॉइंट वन थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है but four gigahertz is quite okay because four B four fifty motherboards पे तुम थर्टी सेवन हंड्रेड एक्स को चला सकते हो। एंड नेक्स्ट वो बोल रहे हैं पीएसयू जैसे Corsair V S six fifty W and दूसरे expensive six fifty W P S U में क्या डिफरेंस है? तो यार सबसे पहले तो वॉटेज का डिफरेंस होता है कि तुम कितने वॉट का एस एम पी एस ले रहे हो। तो Corsair V S six fifty का जो होगा maybe because it is a company, branded company Corsair का है, तो that is why it is थोड़ा सा महंगा rather than the other expensive P S U. Second चीज होता है मॉड्यूलर है कि नॉन मॉड्यूलर है। मॉड्यूलर ऑफकोर्स थोड़ा महंगा होगा, नॉन मॉड्यूलर महंगा नहीं होगा। तीसरा चीज है the number of connectors which is available. And fourth and I think जो सबसे लीस्ट uh, हम लोगों को बॉदर करना चाहिए that is bronze rated या सिल्वर रेटेड या गोल्ड रेटेड या platinum rated, that is all efficiency की बात है। एंड I don't think तुम लोग इतना पीसी पे काम करते होगे कि तुम्हारे घर की बिजली का बिल ज्यादा हो, तो I think तुम्हारे बजट में जो भी सिस्टम आ रहा है you should definitely go for that. Next question है नाइंटी एट गेमर की तरफ से, कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल कैसा लगा? सही लगा। बैटल रॉयल मोड थोड़ा सा वीक है, however the T D M mode is very nice and बहुत ही मजा आता है खेल के। नेक्स्ट क्वेश्चन है मृणाल गारो की तरफ से, बहुत ही दुखदायक क्वेश्चन उन्होंने पूछ लिया है, how much do you earn from this channel in average? तो दोस्त पिछले दो ढाई साल में मैंने एक पैसा भी इस चैनल पे अर्न नहीं किया है, सो that's the answer. अगला क्वेश्चन लकी भास्कर की तरफ से, if I bought twenty two hundred G A M D processor can I expect one G B card performance from that? तो यार ऐसा है कि ट्वेंटी टू हंड्रेड जी जो A M D C P U है उसके अंदर वेगा एट जीपीयू है इंटीग्रेटेड, तो उस जीपीयू को तुम दो जीबी तक का ग्राफिक्स कार्ड V RAM allot कर सकते हो अपने रैम में से। अब because तुमने कोई स्पेसिफाई नहीं किया कि वन जी बी के कौन से कार्ड की तरह परफॉर्मेंस करेगा, तो I can expect कि what you are तुम्हारे किसी प्रोजेक्ट के लिए या किसी एप्लीकेशन के लिए तुमको चाहिए one G B, and the performance is however better than integrated graphics but not as good as discrete graphics. यानी अगर आप नया ग्राफिक्स कार्ड कोई भी खरीद के लगाओगे तो उसका performance A M D Ryzen three twenty two hundred G से बेहतर होगा ग्राफिक्स की बात करें तो, बट अगर इंटेल के एच डी ग्राफिक्स की बात करें तो उससे काफी बेहतर होता है ये। Sameer make Ryzen three twenty two hundred G P C build, यार बहुत जल्दी बनाने वाला हूं मैं, बस uh, सोच रहा हूं कि किसी तरह से Ryzen three twenty two hundred G को मैं खरीद सकूं एंड खरीदने के बाद ही I can make that build. So बाकी सारा सिस्टम मेरे पास रेडी है but I don't have the C P U. तो you guys support the channel and जितना सपोर्ट करोगे उस हिसाब से I am going to make the video and the build. साथ ही बहुत सारा कंटेंट भी बन सकता है Ryzen three twenty two hundred G पे। So Sameer definitely subscribe the channel, hit the notification bell and जितने भी ऑल uh, नोटिफिकेशन दबाओगे तभी मेरे सारे वीडियोस का अलर्ट तुमको आएगा। एंड गाइस आज का लास्ट क्वेश्चन है उबैद ब्लॉग ब्लॉग्स की तरफ से, भाई Ryzen three twenty two hundred G सही वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करेगा क्या Ryzen five thirty five hundred के कंपैरिजन में in two thousand nineteen, and thanks for your help. तो उबैद दोस्त, Ryzen five thirty five hundred वो Ryzen के सेवन नैनोमीटर प्रोसेस पे बना है, सिक्स कोर सिक्स थ्रेड, तो that is only a C P U. Twenty two hundred G एक क्वाड कोर सीपीयू है, चार कोर चार थ्रेड, बट वो फोर्टीन नैनोमीटर प्रोसेस पे बना है जो कि Ryzen का फर्स्ट जनरेशन सीपीयू जिसपे बने थे, बट उसके अंदर इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है। तो Ryzen three twenty two hundred G में तुमको इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स मिलता है, थर्टी फाइव हंड्रेड में वो नहीं मिलेगा। तो depending on the your requirement, अगर तुम थर्टी फाइव हंड्रेड को लेते हो तो the processor is approximately twice as fast, दुगना फास्ट है ट्वेंटी टू हंड्रेड जी से, बट उसके अंदर इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स नहीं है तो तुमको एक इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स की जरूरत पड़ेगी। But twenty two hundred G is for basic system. छह से सात हजार का सीपीयू अगर आप खरीदते हो उसके अंदर इंटीग्रेटेड जीपीयू रहता है वेगा एट का, उसमें आपको दो जीबी तक वी रैम अलॉट कर सकते हो एंड वो आपको basic seven twenty P gaming करा देता है। एंड गाइस gaming से याद आया, मैं हर रोज लाइव स्ट्रीम करता हूँ अपने चैनल पे, तो छह के बाद कभी भी चैनल पे आ जाओ, I will be available for live streams. I generally play all the P C games. साथ ही Professor Tech gaming जो मेरा दूसरा चैनल है जो gaming के लिए बना है, उस चैनल पे भी मेरा स्ट्रीम रहता है, तो अगर तुम लोग वो चैनल सब्सक्राइब कर लोगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। एंड इस चैनल को भी जितना शेयर करोगे I really appreciate it a lot. And तुम लोगों को बहुत बहुत thank you जितने भी लोग चैनल को शेयर करते हो अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली के साथ एंड अपने school, college, whatever you are in. So thanks a lot guys. I hope तुम लोगों को सारे डाउट जो है वो आज क्लियर हो गए होंगे। बहुत ही मेहनत से ये वीडियो मैंने बनाया है तुम लोगों के लिए। एंड uh, अगले हफ्ते फिर से हम Q and A twenty seven में मिलेंगे। उससे पहले बहुत ही इंटरेस्टिंग कुछ न्यूज आ रही है एंड डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लो, hit the notification bell so that कोई भी वीडियो तुम लोग इस चैनल पे मिस ना करो। तो गाइस फिर मिलता है अपने अगले वीडियो में। स्टे ऑसम, स्टे सेफ, जय हिंद।